नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का अपने अपने परिवार sarkari pariksha पर। दोस्तों मेरी तबीयत थोड़ी खराब है, लेकिन भाई शो मस्ट गो ऑन, है ना। कल गांव पे था प्रोग्राम में, वहां थोड़ी ठंडी वंडी लग गई, आह, लेकिन हम लोग दोस्तों कंटिन्यू करेंगे, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। दोस्तों ये क्लास रोज सुबह होती है जिसमें एग्जाम में कुछ नहीं छूटता दोस्तों, क्योंकि इससे ज्यादा करंट अफेयर कहीं कोई कवर ही नहीं करता है दोस्तों। तो ठीक है, तो इससे ज्यादा कहीं नहीं मिलेगा। अब एग्जाम में कुछ नहीं छूटेगा क्योंकि इससे ज्यादा कहीं नहीं मिलेगा। दोस्तों थोड़ी सी आज प्रॉब्लम है, आप लोग कोऑपरेट कीजिएगा। दोस्तों sarkari pariksha टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले और sarkari pariksha डॉट कॉम वेबसाइट को भी। दोस्तों अपनी क्लास शाम को साढ़े छह बजे भी होती है, वन ईयर करंट अफेयर की, ओके, और सुबह होती है daily current affairs.
दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तबीयत मेरी बहुत ही ज़्यादा खराब है, जैसा कि आप देख रहे हैं, मतलब मैं क्लास लेने की स्थिति में नहीं हूँ, लेकिन जो है मैं क्लास लूंगा पूरा, समझ रहे हैं। अच्छा, बस आप लोग को थोड़ा सा आज ध्यान देना होगा। दोस्तों वांगला महोत्सव का छियालीसवां एडिशन, छियालीसवां संस्करण ये निम्नलिखित में से किस राज्य में संपन्न हुआ है? वांगला महोत्सव का छियालीसवां संस्करण दोस्तों किस राज्य में संपन्न हुआ है? तो ये मेघालय में संपन्न हुआ, ठीक है, है वांगला महोत्सव। तो कई लोग वांगाल भी टिक कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? बस दोस्तों दो मिनट आप दीजिए, आज थोड़ी सी मेरे साथ प्रॉब्लम हो गई है। ये रुक ही नहीं रही है। तो दोस्तों मेघालय में मासिनराम एक जगह है जहां दुनिया में सर्वाधिक वर्षा होती है। मेघालय को इस बार डब्ल्यू एस आई एस अवार्ड भी मिला है। तो दोस्तों मेघालय में मासिनराम ने चेरापूंजी को भी बारिश में पीछे कर दिया है। मेघालय की कैपिटल शिलोंग है, सी संगमा यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और बी डी मिश्रा दोस्तों जो कि अरुणाचल प्रदेश वाले थे गवर्नर, वो यहाँ के गवर्नर बन गए। क्योंकि दोस्तों सत्यपाल मलिक जी रिटायर हो गए। सत्यपाल मलिक जी क्या हो गए? रिटायर हो गए। ओके दोस्तों, राइजिंग सन वाटर फेस्टिवल यहाँ पर मनाया जाता है, नोंगक्रेम डांस फेस्टिवल यहाँ मनाया जाता है, Wangala festival, Ahaia festival, Behdeinkhlam festival, Shad Sukra festival, cherry blossom festival, ये सब बहुत ही मेन फेस्टिवल्स हैं जो कि मेघालय के फेस्टिवल्स हैं। दोस्तों 19 नवंबर से 6 दिसंबर तक हरियाणा के किस जिले में अंतरराष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन किया जाएगा? तो अंतरराष्ट्रीय गीता महोत्सव का आयोजन दोस्तों किया जाएगा कुरुक्षेत्र में। कुरुक्षेत्र में ही गीता का उपदेश दिया था अर्जुन को भगवान श्री कृष्ण ने। तो दोस्तों जो है ये कुरुक्षेत्र हरियाणा में है। तो कुरुक्षेत्र कहाँ पर है? हरियाणा में है। यहाँ गीता महोत्सव दोस्तों होता है। बात समझ में आ रही है? क्लियर बात समझ में आ रही है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों हरियाणा की कैपिटल चंडीगढ़ है, मनोहर लाल खट्टर यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं और गवर्नर यहाँ के बंदारू दत्तात्रेय। और हरियाणा दोस्तों बहुत बड़ा एक जंगल सफारी बनाने जा रहा है, दुनिया का सबसे बड़ा जो है जंगल सफारियों में से एक होगा वो। और अभी इसने दुबई से टाई अप भी किया है दोस्तों, यूएई के साथ अभी हरियाणा ने टाई अप भी किया है। दोस्तों जब क्लाइमेट समिट होती है, जैसे सीओपी 27 इस समय इजिप्ट मिस्र में चल रहा है, तो दोस्तों उस समय ये रैंकिंग आती है climate change performance index ranking. और दोस्तों इसमें शुरू की तीन रैंक खाली रहती है, क्योंकि सीओपी 21 पेरिस समझौते में जो कहा जा रहा है कि डेढ़ डिग्री से दो डिग्री सेंटीग्रेड सबको ग्लोब अपने टेम्परेचर को कम करना है ग्लोबल वार्मिंग से रुकने के लिए। इसमें कुछ पैरामीटर्स हैं, पेरिस प्रोटोकॉल का पालन कोई देश करता नहीं है ठीक से, इसलिए दोस्तों शुरू के तीन पोजीशन खाली रहती है। और दोस्तों भारत की रैंकिंग इसमें जो है टॉप टेन में रहती है, हर साल टॉप टेन में रहती है, नाइन्थ पे, फिर टेंथ पे, और इस बार तो बहुत अच्छी रैंकिंग रही है एट्थ पोजीशन पे, एट्थ पोजीशन पर आता है, ठीक है। तो भाई क्लाइमेट में चलो कोई तो हमें रैंकिंग अच्छी देता है, वरना तो बाकी लोग तो हमें रैंकिंग इन्वायरमेंट में 180 देश है तो 180वें नंबर पे रखते हैं। हंगर इंडेक्स में दोस्तों सौ सवा सौ देश होंगे और उसमें 107वें नंबर पे रखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हम टॉप टेन में रहते हैं और इस बार एट्थ रैंक पर है। चाइना जो बिगेस्ट पॉल्यूटर है वो दोस्तों जो है <clears throat> इक्यावनवें नंबर पे। चाइना बहुत ज्यादा पॉल्यूशन, वो क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन जहां होगा वहां पॉल्यूशन ज्यादा होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा। दोस्तों उसके बाद अभी यूनाइटेड नेशन की वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस रिपोर्ट आई है। यूनाइटेड नेशन जिसके 193 कंट्री मेंबर है, न्यूयॉर्क हेडक्वार्टर है, एंटोनियो गुटेरस हेड है, जो अभी केवड़िया एकता नगर में गुजरात में आए थे। इस रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष भारत की जनसंख्या 1.668 बिलियन होने की उम्मीद है, जबकि चीन की जनसंख्या घटकर 1.317 बिलियन हो जाएगी। तो चीन की जनसंख्या घटेगी, हमारी बढ़ेगी और हम 2023 में इसको पीछे कर देंगे, ऐसा दोस्तों इस रिपोर्ट में कहा गया है। 2050 तक भारत की जो जनसंख्या है 1.6 बिलियन हो जाएगी। दोस्तों पूरी दुनिया की जनसंख्या की बात करें तो 8 बिलियन दोस्तों 15 नवंबर को 8 बिलियन हो गई। 8 बिलियन का जो है पर ये रिपोर्ट आई है, 8 बिलियन होने पर ये रिपोर्ट आई है यूनाइटेड नेशन की, ठीक है। इसमें यह भी कहा गया है कि अगले साल तक भारत जो है चीन को पॉपुलेशन में बीट कर देगा, यानी 2023 तक बीट कर देगा, ठीक है, यानी चीन से ज्यादा पॉपुलेशन भारत की हो जाएगी। वैसे वर्ल्ड पॉपुलेशन डे हम लोग 11 जुलाई को मना। Rabab Fatima associate secretary general है जो बांग्लादेश के हैं।
उनतीस दशमलव सात आठ बिलियन हो गया है, twenty nine point seven eight billion US dollar हो गया है। कितने परसेंट की गिरावट देखी जा रही है, कितने परसेंट का डिक्लाइन डिप देखा जा रहा है? तो दोस्तों ये 17% का देखा जा रहा है। कितने परसेंट का? 17% का। सर बफर हो रहा है बीच में, बफर हो रहा है अभी भी <coughs> क्यों बफर हो रहा है, क्यों बताओ, सही बताओ। अभी ठीक है, नो फाइन नाउ, अभी ठीक है, नाउ ओके ओके, चलो ठीक है। दोस्तों भारत में अक्टूबर में रिटेल इन्फ्लेशन कितनी दर्ज की गई है, यानी रिटेल इन्फ्लेशन जिसे कि सीपीआई इन्फ्लेशन कहा जाता है दोस्तों, वो भारत में रिटेल इन्फ्लेशन कितने परसेंट रही है? तो दोस्तों ये 6.77% रही है। 6.77% दोस्तों भारत की रिटेल इन्फ्लेशन रही है। ओके, और डब्ल्यूपीआई होलसेल प्राइस इंडेक्स वाली 8.39% रही है। तो दोस्तों इन्फ्लेशन अगर आप इस महीने के याद कर रहे हो तो पिछले महीने का भूलना भी पड़ेगा आप लोग को, ठीक है। ओके, हाँ, कब कितने दिन बाद अगर कोई बहुत रिकॉर्ड रिकॉर्ड टूट रहा है तो वो अलग बात है। जैसे 8.39 हुआ है, वो कितने महीने के बाद जो है सिंगल डिजिट में आई है भारत के इन्फ्लेशन दोस्तों, डब्ल्यूपीआई वाली। दोस्तों आरबीआई के सेंट्रल बोर्ड में 21 लोग होते हैं, गवर्नर को ले ले तो, जिसमें से एक गवर्नर होते हैं, चार डिप्टी गवर्नर होते हैं दोस्तों। इसके अलावा जितने भी पद के डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है, तो ये उन 15 लोग में हैं जो आरबीआई के सेंट्रल बोर्ड के डायरेक्टर हैं। तो टोटल 20 लोग होते हैं, गवर्नर को ले लो तो 21 लोग होते हैं। उस 15 में से देखिए लास्ट लाइन लिखी भी है कि the board has 15 seats of which 5 are official director and 10 are non official director. 5 जो होते हैं दोस्तों वो ऑफिशियल डायरेक्टर्स होते हैं और 10 जो होते हैं वो नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स होते हैं। बात समझ में आ रही है दोस्तों? भारत अमेरिका संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास युद्ध अभ्यास हुआ है, उसका नाम ही युद्ध अभ्यास है। तो India US joint training exercise युद्ध अभ्यास 2022 का 18वां संस्करण एटीन्थ एडिशन दोस्तों किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? किस राज्य में आयोजित किया जा रहा है? तो दोस्तों ये उत्तराखंड के औली में आयोजित किया जा रहा है। कहाँ पे भैया? उत्तराखंड के औली में आयोजित किया जा रहा है। देख सकते हैं दोनों देशों के जवान कितने खुश हैं।
ठीक है दोस्तों, ऐसे ही अभी एक एक्सरसाइज हुई थी जो हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुई थी इंडिया और अमेरिका के बीच में, उसका क्या नाम था? और एक विशाखापट्टनम में एक्सरसाइज हुई थी इंडिया अमेरिका का, उसका क्या नाम था दोस्तों, बताइए फटाफट। दोस्तों हाल ही में पैन इंडिया तटीय रक्षा अभ्यास सी विजिल 2022 का कौन सा एडिशन संपन्न हुआ है? तो सी विजिल 2022 कोस्टल डिफेंस एक्सरसाइज है दोस्तों, ये इसका थर्ड एडिशन अभी अभी संपन्न हुआ है। देख सकते हैं किस तरीके से एक्सरसाइजेस चल रहे हैं। तो दोस्तों ये जो एक्सरसाइज है इसका थर्ड एडिशन हुआ है सी विजिल 2022 के नाम से। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों who has won gold in the men's 10 metre air pistol event in the Asian air gun championship in South Korea? दक्षिण कोरिया में एशियन एयर गन चैंपियनशिप में पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो दोस्तों जो है ये शिव नरवाल ने जीता है। किसने जीता है? शिव नरवाल ने जीता है। साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल है और वॉन इसकी करेंसी है। ठीक है दोस्तों, international day for tolerance is observed every year on which day? सहिष्णुता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों इंटरनेशनल डे फॉर टॉलरेंस 16 नवंबर को मनाया जाता है। असहिष्णुता के लिए दोस्तों भारत एक बहुत ही बड़ा टॉलरेंस देश है दोस्तों, और ये जो है भारत यहाँ सभी धर्मों को मिला के रखता है, इस बात से जो है हमेशा जाहिर होता है। <clears throat> ठीक है दोस्तों, 1995 में यूनाइटेड नेशन ने जो है महात्मा गांधी को उनकी 125वीं जयंती पर दोस्तों ट्रिब्यूट किया था और इंटरनेशनल टॉलरेंस डे दोस्तों शुरू किया था। ठीक है दोस्तों, न्यू बॉर्न केयर वीक, नवजात शिशु देखभाल सप्ताह हर साल कब से कब तक मनाया जाता है? तो दोस्तों ये 15 से 21 नवंबर के बीच में मनाया जाता है। कब से कब तक? 15 से 21 नवंबर के बीच में ये मनाया जाता है। ओके, पहले 28 दिन जो है दोस्तों वो नवजात अवधि होती है, वो बहुत महत्वपूर्ण अवधि होती है। भारत में नवजात मृत्यु दर जो है 1000 पर जो लाइव है बर्थ पर, वो दोस्तों 20 यहाँ पे बता रहा है, लेकिन अभी हम लोग ने कुछ दिन पहले पढ़ा था 28 है। ठीक है, तो वो भी याद रखिएगा। इनके रिपोर्ट को छोड़िए, अभी कि 30 से 28 हुई थी, 28 और 28 ये पुरुषों और महिलाओं की इक्वल हो गई थी, ये भी हम लोग ने देखा था।
दोस्तों United Nations Day of 8 billion is celebrated on which day? संयुक्त राष्ट्र का 8 अरब दिवस किस दिन मनाया गया? यानी दुनिया की आबादी 8 बिलियन पहुंच गई, ये दोस्तों किस दिन पहुंची है? 15 नवंबर को पहुंची है। अभी 15 नवंबर परसों था दोस्तों, 8 बिलियन दुनिया की आबादी पहुंच गई है, ठीक है, <clears throat> क्लियर है दोस्तों। दिल्ली में हर साल 14 नवंबर बाल दिवस के दिन इंटरनेशनल ट्रेड फेयर लगता है, ये फिक्स्ड डेट है और भारत भर के बहुत सारे व्यापारी और लोग पहुंचते हैं एक से एक नई चीजें देखने के लिए, एक से एक नई चीजें देखने के लिए दोस्तों पहुंचते हैं। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों इस बार के इंटरनेशनल ट्रेड फेयर जो प्रगति मैदान में ही होता है हर साल, इसकी थीम क्या है दोस्तों? इसकी थीम है vocal for local, local to global. Vocal for local, local to global. आप जब लोकल चीजें यूज करेंगे तो दोस्तों वो ग्लोबल हो जाएगा, तब वो ग्लोबल हो जाएगा। तो अपनी लोकल चीजें यूज कीजिए, अपने देश की बनी हुई चीजें यूज कीजिए, ठीक है। भारत के कौन से टेलीकॉम ब्रांड ने दोस्तों जो है इंडियाज मोस्ट डिजायर्ड ब्रांड का खिताब जीता है? तो दोस्तों रिलायंस जियो जो है भारत के मोस्ट डिजायर्ड ब्रांड के रूप में उभर के आया है टेलीकॉम ब्रांड में। ये भी बहुत बड़ा डिस्क्लेमर है कि टेलीकॉम ब्रांड में दोस्तों ये बना है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों रिलायंस जियो के हेड कौन है? तो दोस्तों आकाश अंबानी है। कौन है? आकाश, आकाश अंबानी है। दूसरे नंबर पे कौन है दोस्तों? दूसरे नंबर पे भारती एयरटेल है। थर्ड नंबर पे कौन है? वोडाफोन है दोस्तों। और यहाँ पे चौथे नंबर पे आइडिया है। और पांचवें नंबर पे सरकारी कंपनी बीएसएनएल है। सरकारी कंपनी बीएसएनएल कौन से नंबर पे है? पांचवें नंबर पे है। बात समझ में आ रही है? और पहले नंबर पे कौन है? तो हमारी जियो है, जिसके हेड मुकेश अंबानी के सबसे बड़े पुत्र दोस्तों आकाश अंबानी है, ठीक है। दोस्तों अपैरल कैटेगरी में देखा जाए तो एडिडास पहले नंबर पे है, फिर नाइक है दोस्तों, ठीक है, रेमंड है, फिर एलन सोली है दोस्तों, और फिर पीटर इंग्लैंड है। ऑटोमोबाइल लिस्ट में देखा जाए दोस्तों तो बीएमडब्ल्यू पहले नंबर पे है, ठीक है, फिर टोयोटा है, फिर हुंडई है और फिर होंडा है। दोस्तों ये मैंने एकदम खोज खाज के निकाला है, ये जल्दी जो है न्यूज में नहीं मिल रहा था। मैंने कहा कि अगर एक सेगमेंट, मेरे मन में एक क्वेश्चन से क्वेश्चन आता है कि अगर टेलीकॉम सेक्टर का आया है तो बाकी सेक्टर में भी ब्रांडिंग आई होगी, तो आप देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विसेज इंडेक्स में देखिए तो एल आई सी वन रैंक पर दिख रहा है। ये हम लोग के मतलब वाला सेक्टर है दोस्तों, बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विस वाला, बैंकिंग और फाइनेंशियल सर्विस वाला, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया।
रिलायंस इंडस्ट्री बेस्ट एम्प्लॉयर भी चुना गया था दोस्तों। रिलायंस इंडस्ट्री बेस्ट एम्प्लॉयर में दुनिया में बीसवें नंबर पे, भारत में पहले नंबर पे। कंज्यूमर अप्लायंस में दोस्तों केंट को पहला स्थान दिया गया है कंज्यूमर अप्लायंस में, उसके बाद लीफ प्योर है, फिर ओकाया है। बात समझ में आ रही है? ओके। उसके बाद दोस्तों कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में देखा जाए तो एलजी पहले नंबर पे है, फिर सोनी है और फिर सैमसंग है दोस्तों कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में ये ब्रांडिंग। तो ये ब्रांड आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अगर देखा जाए कॉन्ग्लोमरेट लिस्ट में तो दोस्तों यहाँ आईटीसी टॉप पर है, फिर टाटा है और फिर रिलायंस है। ओके, अगर एनर्जी लिस्ट में देखा जाए तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम पहले नंबर पे है और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन दूसरे पे है और फिर अदानी जो है तीसरे पे है एनर्जी लिस्ट में, ऊर्जा के क्षेत्र में। दोस्तों निम्नलिखित में से किसे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की सबसे मूल्यवान टीम के कप्तान के रूप में नामित किया गया? दोस्तों एक जब वर्ल्ड कप खत्म होता है तो उसमें जिन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया होता है उसके हिसाब से ड्रीम टीम बनाई जाती है, जिसमें जिन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया उन सभी खिलाड़ियों को इसमें ऐड किया जाता है। तो दोस्तों उस टीम के कप्तान है जोस बटलर। कौन है भैया? जोस बटलर इंग्लैंड के हैं दोस्तों, ये वहां उस टीम के कप्तान बनाए गए। उस टीम में दोस्तों भारत की तरफ से दो प्लेयर जोड़े गए हैं, एक विराट कोहली और एक सूर्य कुमार यादव। एक विराट कोहली जुड़े गए हैं और एक सूर्य कुमार यादव, ठीक है दोस्तों। विराट कोहली ने तो भाई साहब दो सौ छियानवे रन बनाए हैं, सबसे टॉप स्कोरर रहे हैं इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के जो ऑस्ट्रेलिया में हुआ था, जिसे इंग्लैंड ने जीता है, जिसे इंग्लैंड ने जीता है। दोस्तों उस व्यक्ति का नाम बताइए जो पेरिस के चार्ल्स डी गॉल एयरपोर्ट पर अट्ठाईस अट्ठारह साल रहा। सोचिए एक ऐसा शरणार्थी, एक ऐसा रिफ्यूजी जो भाई 18 साल रहा होगा, जवानी से बुढ़ापे तक एक एयरपोर्ट पे बिता दिया, एक एयरपोर्ट पे 18 साल बिता दिया, उनका निधन हुआ है दोस्तों। उनका नाम है मेहरान करीमी नासेरी। और दोस्तों पेरिस के हवाई अड्डे पे थे, लेकिन ये थे ईरानी शरणार्थी। पेरिस के हवाई अड्डे पे 18 साल रहे हैं, लेकिन ये ईरानी शरणार्थी। इनकी दिलचस्प कहानी है। स्टीवन स्पीलबर्ग, मुझे जहां तक याद रहे जुरासिक पार्क वाले हैं, इन्होंने दोस्तों उनके ऊपर एक फिल्म भी बनाई थी द टर्मिनल.
दोस्तों ऐसे जो है व्यक्ति का निधन हुआ है। ओके दोस्तों, होलसेल प्राइस बेस्ड इंडेक्स जो है डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन, ये दोस्तों जो है इस बार पहली बार डबल डिजिट से कम पे आ गई है। इस साल दोस्तों 8.39% पर आ गई है। ये थोड़ा सा जो है, थोड़ी सी जो है राहत यहाँ पे हमें दिख रही है। दोस्तों लास्ट में जो है कब ये डबल डिजिट में मतलब नहीं थी, कितने महीने के बाद ये सिंगल डिजिट में आई है, ये आपको बताना है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है? 18 मंथ लो, वेरी गुड। यानी मार्च 2021 में दोस्तों जो है वो सिंगल डिजिट में थी ना, 18 मंथ लो। मार्च 2021 के बाद से ये जो है दोस्तों सिंगल डिजिट में आई है। दोस्तों which state has ordered complete ban on public display of weapons and song glorified violence? किस राज्य ने हिंसा का महिमा मंडन करने वाले हथियारों और सॉन्ग्स, गानों का, गीतों के सार्वजनिक प्रदर्शन पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है? तो दोस्तों ये पंजाब ने दिया है। क्यों दिया है भैया? क्योंकि पंजाब में खालिस्तानी मूवमेंट चलता है, लोग हथियारों का सार्वजनिक प्रदर्शन करते हैं और खालिस्तान के पक्ष में गाने गाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है पंजाब की आम आदमी पार्टी ने यह हिंसा का महिमा मंडन करने वाले गानों पर प्रतिबंध लगा दिया है। सार्वजनिक समारोहों में हथियार ले जाने और दिखाने पर पूर्णतः प्रतिबंध भी लगाया जाएगा। दोस्तों नेशनल प्रेस डे हर साल किस दिन मनाया जाता है? नेशनल प्रेस डे दोस्तों हर साल जो है मनाया जाता है 16 नवंबर को। दोस्तों प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हमारी रैंकिंग कितनी थी? 150वीं रैंकिंग थी ना, पिछले साल हम लोग ने देखा था 142 से 150 पे आए थे, यानी हमारी स्थिति और बुरी हुई थी प्रेस फ्रीडम में अगर हम लोग बात करें। दोस्तों भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट कमेटी के, एथलीट कमीशन के, एथलीट आयोग के चेयरपर्सन के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है, अध्यक्ष के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? यहाँ दो पर्सन आपको दिख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे सीनियर हैं एमसी मैरी कॉम, जो भाई 6-7 बार तो वर्ल्ड चैंपियन बन चुकी है बॉक्सिंग की सुपर मॉम जिन्हें कहा जाता है, इनके ऊपर मूवी बन चुकी है प्रियंका चोपड़ा की अनब्रेकेबल, है ना, इनकी बुक का नाम भी अनब्रेकेबल ही है। तो एमसी मैरी कॉम दोस्तों इन्हें अध्यक्ष चुना गया। इनके बगल में खड़े हैं अचंता शरत कमल, जो भी टेबल टेनिस में मनिका बात्रा के साथ दोस्तों वो टॉप 5 में आए थे, वही है ना ये दोस्तों। इस समय बहुत न्यूज में ये चल रहा है। अचंता शरत कमल को दोस्तों वाइस प्रेसिडेंट चुना गया है, उपाध्यक्ष चुना गया है।
ठीक है, नहीं पीवी सिंधु और ये लोग तो उसमें मेंबर बने हैं, इसमें 10 लोग मेंबर बने हैं, 10 जो है खिलाड़ी इसमें मेंबर बने हैं। पीवी सिंधु भी हैं, है ना, आ, ये अचंता शरद कमल भी हैं, एमसी मैरी कॉम भी हैं, बहुत सारे लोग हैं। लेकिन अध्यक्ष किसको चुना गया दोस्तों? ऐसे ही नीति आयोग में भी कुछ होल टाइम मेंबर होते हैं, कुछ पार्ट टाइम मेंबर होते हैं, कुछ एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं, सीईओ होता है, प्रेसिडेंट होता है, वाइस प्रेसिडेंट होता है। प्रेसिडेंट हमेशा पीएम होते हैं। नीति आयोग के सीईओ इस समय जो है वो है परमेश्वरन अय्यर, वाइस प्रेसिडेंट हैं सुमन के बेरी। नीति आयोग योजना आयोग की जगह फर्स्ट जनवरी 2015 में आया, न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर है। और इसके दोस्तों अभी हाल ही में एक फुल टाइम मेंबर बने हैं जिनका नाम है अरविंद विरमानी। क्या नाम है? अरविंद विरमानी को दोस्तों नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया गया है। वित्त मंत्रालय में 2007 से 9 तक दोस्तों ये मुख्य आर्थिक सलाहकार रह चुके हैं। तो विरमानी साहब भारत के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर रह चुके हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह के कार्यकाल में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये जो है member of technical advisory committee of RBI on monetary policy भी रह चुके हैं 2013 से 2016 तक। तो दोस्तों अब इनको जो है नीति आयोग के फुल टाइम मेंबर, यानी बहुत बड़े फाइनेंस के ज्ञाता हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, ठीक है। Which state has implemented panchayat extension to scheduled area act? किस राज्य ने अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायत विस्तार पेशा अधिनियम लागू किया? दोस्तों अभी जनजातीय गौरव दिवस मनाया गया, ट्राइबल गौरव प्राइड डे मनाया गया 15 नवंबर को, अमर शहीद भगवान बिरसा मुंडा के बर्थडे पर, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर पंचायत विस्तार किया जा रहा है। पंचायत दोस्तों डे हम लोग कब मनाते हैं? पंचायती राज डे हम लोग 24 अप्रैल को मनाते हैं। 24 मार्च को हम लोग टीबी डे मनाते हैं, 24 अप्रैल को पंचायती राज डे मनाते हैं। पिछले साल पहली बार ट्राइबल प्राइड डे मध्य प्रदेश से मनाना शुरू किया गया था। इस बार भी इस अधिनियम को दोस्तों मध्य प्रदेश ने ही लागू किया, ठीक है, क्लियर है। तो दोस्तों ये मध्य प्रदेश है जो बहुत वजहों से आजकल न्यूज में है, जैसे इंदौर में इस बार का प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाएगा 8 से 10 जनवरी को। जैसे मध्य प्रदेश में रणजी ट्रॉफी दोस्तों पहली बार जीता है मध्य प्रदेश। डेनमार्क टॉप पर है, लेकिन अगर इसकी रैंकिंग पूछोगे ना ओके, चलो तो दोस्तों यहां पे देखा जाए तो <clears throat> जब भी जलवायु सम्मेलन होता है तो ये रैंकिंग आती है। और दोस्तों इसमें टॉप पर कौन है? डेनमार्क है। भारत दसवें नंबर से आठवें नंबर पे आ गया, ठीक है। लेकिन अगर देखा जाए, कभी भी आप ये चीज काउंट करना कि डेनमार्क टॉप पर तो है, लेकिन नंबर कौन सा है इसका? चौथा नंबर है। डेनमार्क चौथा नंबर है दोस्तों, और ये हमेशा नंबर वन पे रहता है, लेकिन चौथे नंबर पे रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि भैया टॉप वन टू थ्री एम्प्टी रहता है, खाली रहता है। क्यों खाली रहता है? क्योंकि कोई भी जलवायु के पैरामीटर्स को पूरा नहीं कर रहा है, जो कि पेरिस में प्रोटोकॉल बना था उसका पालन कोई नहीं करता है। तो डेनमार्क टॉप पर है लेकिन चौथे स्थान पर है। तो आप इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि जो वन पर है वो अगर चौथे पर है तो जो आठ पर है वो कौन से स्थान पर हुआ? भारत आठवें स्थान पर है, तो ओरिजिनल में देखा जाए तो भारत कौन से स्थान पर हुआ बताओ? तो दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो भारत जो है पांचवें स्थान पर माना जाएगा अगर टॉप वन टू थ्री खाली नहीं रहता है। खैर डेनमार्क के बाद स्वीडन है दोस्तों, और उसके बाद चिली है। तो डेनमार्क है, स्वीडन है, फिर चिली है दोस्तों। डेनमार्क की कैपिटल है कोपेनहेगन, कोपेनहेगन दोस्तों। डेनमार्क भारत में गल्फ ऑफ मन्नार में एनर्जी वन टू थ्री खाली रहता है। इस क्लाइमेट रिपोर्ट की ये खासियत है, वन टू थ्री खाली रहता है, कोई नहीं रहता है वन टू थ्री पे। ओके दोस्तों, भारत ने सी विजिल 2022 नाम से सबसे बड़े pan India coastal defence exercise का कौन सा एडिशन आयोजित किया है? तो दोस्तों कौन सा एडिशन आयोजित किया है इसने? थर्ड एडिशन सी विजिल का आयोजित किया है, ठीक है। दोस्तों आज रिपोर्ट बहुत सारी हम लोग पढ़ेंगे, बहुत सारी रिपोर्ट्स आज बहुत सारी है। Which of the following ministry organization recently organized a workshop on cities credit worthiness academy along with the Department of Economic Affairs, Ministry of Finance? तो दोस्तों वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के विभाग के साथ सिटी क्रेडिट वर्दीनेस एकेडमी की वर्क कार्यशाला का वर्कशॉप का आयोजन किया गया। किनके मदद से दोस्तों? तो यहाँ पे ministry of housing and urban affair, क्योंकि भाई ये वर्कशॉप किस चीज पर है? सिटी क्रेडिट वर्दीनेस पर है, तो वो आ जाएगा। एक इंटरनेशनल संस्था है दोस्तों World Bank Group, World Bank Group और दोस्तों हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर यानी कि हरदीप सिंह पुरी जी, ये दोनों संस्थानों ने मिलकर वर्कशॉप शुरू किया है सिटी क्रेडिट वर्दीनेस एकेडमी पर।
पांच दिन का ये वर्कशॉप है दोस्तों, पांच दिन का ये वर्कशॉप है जिसका विजन है, जिसकी थीम है vision of future cities and role of municipal financing. और म्युनिसिपल फाइनेंसिंग पे याद रखना मेरे भाई कि अभी वडोदरा का म्युनिसिपल बॉन्ड जारी हुआ है, कुछ साल पहले पुणे का म्युनिसिपल बॉन्ड जारी हुआ था, ठीक है। जो housing and urban affair minister है हरदीप सिंह पुरी जी, वो petroleum and natural gas minister भी है, यूपी से आते हैं। दोस्तों केरल के किस शहर में Bharat hydrogen alliance IH2A ने Kochi green hydrogen KJH2 hub स्थापित करने के लिए केरल सरकार के साथ भागीदारी की है? तो केरल सरकार के साथ भागीदारी दोस्तों कोच्चि ने की है। दोस्तों जब तक एग्जाम है तब तक आप याद रखिए आपको कोई भी करंट अफेयर छोड़ना नहीं है, क्योंकि जिस मंथ में एग्जाम होते कुछ भी पूछ लेता है, तो इस बात को भी याद रखिएगा, ठीक है। कि I H two A, देखिए ऊपर लिखा है I H two A, I H two A दोस्तों ग्रीन हाइड्रोजन हब बना रहा है, कोची ग्रीन हाइड्रोजन हब बना रहा है, केरल में ही बनाएगा क्योंकि कोची तो केरल में ही है, जहां पे कोचीन शिपयार्ड है, जो कि दोस्तों वाराणसी में एक ग्रीन हाइड्रोजन वेसल बना रहा है जिसने आईएनएस विक्रांत बनाया था। कोचीन एयरपोर्ट है यहाँ पे दोस्तों, जो कि दुनिया का पहला सोलर पावर से चलने वाला एयरपोर्ट है, जिसे मिशन सेफ गार्डिंग में बेस्ट अवार्ड मिलता है एयरपोर्ट को। दोस्तों कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जो कि सारे मर्जर और एक्विजिशन को अप्रूवल देता है या डिसअप्रूव करता है। अब दोस्तों ये जो है competition commission of India will handle all GST, यानी जीएसटी टैक्स की तो नाम आपने सुना ही होगा, Gabbar tax, anti profiteering complaint from dot dot dot, किस डेट से, किस तारीख से ये कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया सभी माल और सेवा कर मुनाफाखोरी विरोधी शिकायतों को भी संभालेगा संभालेगा। सर आज एग्जाम है एसएससी स्टेनो का थर्ड शिफ्ट में। हाँ यार देख रहा हूँ बहुत सारे यहाँ पे मैं एग्जाम सेंटर पे जाता हूँ, जब जाते हुए देखता हूँ बहुत सारी भीड़ लगी रहती है एसएससी की। तो स्टेनो का पेपर चल रहा है ना, और भी कोई पेपर चल रहा है। All the best Nidhi, all the best, एकदम तुम बहुत अच्छा पढ़ती हो, तुम तो बेहतर ही करोगे, बस बेस्ट बेस्ट करके आओगे। वरना इकोनॉमिक्स की क्लास में मैं बहुत कम बच्चों को देखता हूँ जिसमें निधि गौर भी है। खैर वो उसका ग्रेजुएशन वाला सब्जेक्ट भी है तो इसलिए भी हो सकता है, लेकिन पढ़ती बहुत है दोस्तों, क्योंकि मैंने कई अदर चैनल पे भी देखे निधि को, पूरा एकदम एक्टिव रहती है। दोस्तों फर्स्ट दिसंबर को जो है यहाँ पर मुनाफाखोरी, एक दिसंबर से ये मुनाफाखोरी विरोधी शिकायतों को भी जीएसटी के देखेगा। तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा, ओके।
कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के हेड कौन है? कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के हेड कौन है? फटाफट बताइएगा दोस्तों। हाल ही में कहां पर दोस्तों जो है तोखू इमोंग बर्ड काउंट हुआ है? बर्ड काउंट मतलब बर्ड की गिनती है। तो दोस्तों हाल ही में किस राज्य ने तोखू इमोंग नाइन दिवसीय कटाई के बाद उत्सव के दौरान तोखू इमोंग बर्ड काउंट के पहले संस्करण की मेजबानी की है? तो दोस्तों यहाँ पे नागालैंड में की है। कहाँ पे की है? तोखू इमोंग बर्ड काउंट के पहले संस्करण की मेजबानी दोस्तों नागालैंड ने की है। नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल भी मनाया जाता है। स्वीट ककम्बर को जीआई टैग भी मिला है। नीवा ऐप के थ्रू पेपरलेस होने वाली पहली विधानसभा नागालैंड है। बात समझ में आ रही है दोस्तों? नवंबर 2022 में जारी वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अनुसार भारत को तेजी से बढ़ती शहरी आबादी की जरूरतों को पूरा करने के लिए शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर ढांचे में प्रतिवर्ष कितने निवेश की आवश्यकता है? देखिए दोस्तों, एक चीज बहुत बढ़िया, हमारे यहाँ स्मार्ट सिटी चलता है और अमृत मिशन चलता है, जिसे कि कहा जाता है Atal mission rejuvenation for urban transformation. 500 नए शहर बसाए जा रहे हैं। जो छोटे छोटे कस्बे हैं, जो छोटे छोटे गांव के कस्बे हैं, जो बाजार जिसे आप कहते हैं, उनको शहर के रूप में डेवलप किया जा रहा है। यानी जो शहर में सुविधाएं हैं, सीवर की, पानी की, है ना, बिजली की, ट्रांसपोर्टेशन की, रोड की, है ना, उन सब व्यापार की, उन सब को वहां पे डेवलप किया जा रहा है। क्योंकि अगर नहीं डेवलप किया जाएगा तो जो पुराने शहर है उन पर बोझ बढ़ता चला जाएगा। तो दोस्तों ये अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर पर हर साल जो है 55 बिलियन यूएस डॉलर इन्वेस्ट करने की आवश्यकता है, ये वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट ने कहा है। वर्ल्ड बैंक में दोस्तों सीएफओ हैं अंशुला कांत, वर्ल्ड बैंक के दो है हेड हैं डेविड मालपास। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। वन एटी नाइन्थ मेंबर नौरू है दोस्तों। और वर्ल्ड बैंक के एजुकेशन एडवाइजर हैं रणजीत सिंह दिशाले, रणजीत सिंह दिसाले। और अभी कोई सुब्रमण्यम भी इसमें कुछ बने हैं ना, कोई सुब्रमण्यम कुछ बने हैं ना, कौशिक बसु के बाद सेकंड इंडियन है, बताइए कौन सी पोस्ट पे गए हैं दोस्तों। United Nation world population prospectus report आया जब जो है, अब मैं इसका आंसर नहीं बताऊंगा वैसे क्यों आया था, ये तो उसी के आंसर में है। 15 नवंबर को कुछ अचीव हुआ है, 15 नवंबर को कुछ अचीव हुआ है, जिसकी वजह से यूनाइटेड नेशन की ये रिपोर्ट आई है। और यहाँ पे इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि इंडिया दुनिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड कंट्री हो जाएगी किस ईयर में, दुनिया की सबसे पॉपुलेटेड कंट्री हो जाएगी दोस्तों 2023 में, 2023 में।
और दोस्तों यानी अगले ही साल भारत चाइना को पीछे कर देगा आबादी में। और दुनिया की आबादी 8 बिलियन हो गई है, 8 बिलियन हो गई है दोस्तों, जिसमें 20% योगदान करीब करीब हमारा ही है। ठीक है, ओके, बात समझ में आ रही है। तो करीब 17.5% जो है हमारा योगदान पूरी दुनिया की पॉपुलेशन में है। 2050 तक 8.5 अरब पहुंचेगी, 2030 तक, और 2050 तक 9.7 अरब। ठीक है, 2030 में 9.8.3 और 2050 में 9.7 अरब पहुंचेगी। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों मैंने कहा कि आज रिपोर्ट्स बहुत सारे आए हुए हैं, तो हमें वो सब देखने होंगे। दोस्तों अभी which organisation recently released a report state of the climate in Asia with the key finding that Asian region was the warming faster than the global average. तो दोस्तों इस रिपोर्ट में यह कहा गया है कि एशिया का जो रीजन है वो दुनिया में सबसे तेजी से गर्म हो रहा है। Asian region was warming faster than the global average, global average से भी ज्यादा फास्टर जो है वार्मिंग यहां पे चल रही है दोस्तों। तो वर्ल्ड मेटेरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, विश्व मौसम संगठन दोस्तों जो है इसने ये रिपोर्ट दी है, जिसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है। डब्ल्यू से शुरू होके ओ से खत्म है। अब ये सब रिपोर्ट क्यों आ रही है? क्योंकि दोस्तों इस COP27 जलवायु सम्मेलन हो रहा है UNFCCC यानी कि United Nation climate change conference का, शर्म अल शेख इजिप्ट में, वहीं पर ये सारी रिपोर्ट बताई जा रही है कि भैया जलवायु की ये ये समस्याएं हैं, एशियन रीजन को ध्यान देना होगा, यानी चाइना को ज्यादा ध्यान देना होगा, क्योंकि अभी आपने देखा क्लाइमेट में चाइना ही 51वें नंबर पे, हम तो 8वें नंबर पे हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहां पे यह भी कहा जा रहा है कि यहां पे इकोनॉमिक लॉस भी हो रहा है एक्सट्रीम वेदर की वजह से। बहुत ज्यादा गर्मी में दोस्तों वर्क एफिशिएंसी भी कम हो जाती है। उसके बाद एक्सट्रीम वेदर की वजह से फ्लड्स आते हैं, ड्रॉट्स आते हैं, इस सब में दोस्तों 35 बिलियन यूएस डॉलर की इकोनॉमिक लॉस भी हो रही है। ठीक है, 7.5 बिलियन की लॉस तो केवल अकेले जो है इंडिया में हुई है। बात समझ में आ रही है? तो इन सब बातों को जो है यहाँ पे कहा गया है COP27 में। दोस्तों इसके बाद देखिए एक और रिपोर्ट आ गई, मैंने कहा था आज रिपोर्ट बहुत है। According to the mid year trend report released by United Nation High Commissioner for Refugees. दोस्तों जैसे W से O पे खत्म होने वाले सब जेनेवा में है, I से O पे खत्म होने वाले सब जेनेवा पे है, वैसे ही UNHCR और UNHRC भी जेनेवा ही हेडक्वार्टर है। दोस्तों कुछ एक्सेप्शन हो सकते हैं W और O वाले और I और O वाले, वो मैंने आप लोगों को पढ़ाया भी है स्टैटिक जी के ट्रिक वाली क्लास में।
दोस्तों इस यूएनएचसीआर रिपोर्ट के अनुसार कितने पीपल फोर्सिबली डिस्प्लेस्ड हुए हैं अक्रॉस द ग्लोब? तो कितने पीपल दोस्तों फोर्सिबली डिस्प्लेस्ड हुए हैं अक्रॉस द ग्लोब? तो दोस्तों यहां पर जो है 103 मिलियन लोग जो है डिस्प्लेस्ड हुए हैं, जबरन जो है विस्थापित किए गए हैं इस रिपोर्ट के अनुसार, शरणार्थियों के इस रिपोर्ट के अनुसार। तो फोर्सिबली डिस्प्लेस्ड मतलब जैसे म्यांमार में रोहिंग्या मुसलमानों को भगाया गया, जैसे आईएसआईएस कुर्द लोगों को मार रहा था तो वो लोग दोस्तों कैसे कैसे अपने देश को छोड़ करके भागे हैं, ठीक है। तो ये जो जबरन जो है कि एक तरीके से जो है दोस्तों जो है जेनोसाइड की वजह से लोग भागते हैं, जैसे कि यहूदियों के साथ हुआ था, जर्मनी में हिटलर ने किया था। दोस्तों सरकारी बैंकों की क्वार्टरली रिपोर्ट आई है, उसमें जो है आंकड़ों के विश्लेषण के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 23 की जो दूसरी तिमाही है, दूसरी तिमाही मतलब अप्रैल मई जून पहली क्वार्टर और जुलाई अगस्त सितंबर ये सेकंड क्वार्टर, इसमें दोस्तों ऋण वृद्धि यानी क्रेडिट ग्रोथ, लोन ग्रोथ के मामले में कौन सा सरकारी बैंक दोस्तों जो है टॉप परफॉर्मर के रूप में उभरा है? तो दोस्तों टॉप परफॉर्मर के रूप में कौन सा सरकारी बैंक उभरा है? तो दोस्तों ये जो है बैंक ऑफ महाराष्ट्र है। अभी आपने देखा था कि क्वार्टर की रिपोर्ट आई थी दोस्तों, कल हम लोग ने पढ़ा था, वो रिपोर्ट आई थी ईज की, enhance access and service excellence की, ईज 5.0 की रिपोर्ट आई थी। आपको बताना है कि उसमें टॉप थ्री बैंक्स कौन से थे, टॉप थ्री बैंक्स दोस्तों उसमें कौन से थे। अभी मैंने आपको परसों पढ़ाया था कि चौदह सितंबर को हम लोग जो हिंदी दिवस मनाते हैं उसमें 800 से ज्यादा इंप्लॉय वाले सरकारी बैंकों में टॉप थ्री बैंक कौन से थे। तो ये सब कुछ चीजें जो रिवाइज भी करते चलो, पढ़ा तो मैं दे रहा हूं, तो आपको लिस्ट को रिवाइज भी रखना है। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने सबसे ज्यादा जो है यहाँ लोन ग्रोथ किया है, ठीक है। सबसे ज्यादा लोन ग्रोथ किसका है? बैंक ऑफ महाराष्ट्र का है 28.62%, ठीक है। इसके बाद यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है 21.54%, फिर एसबीआई है थर्ड स्पॉट पे 18.15% ग्रोथ। अब आप कहोगे सर एसबीआई को ना होना चाहिए था, लेकिन भाई जो, जो भाई एसबीआई ऑलरेडी बहुत लोन दे रहा है तो वो परसेंटेज ग्रोथ में तो भाई वो लोग आगे आएंगे ना जो कम पे हैं। जैसे कि लिटरेसी रेट में बिहार कम है लेकिन लिटरेसी ग्रोथ में सबसे ज्यादा है, क्योंकि भाई जहां कम है वहीं तो बढ़ने के आस-, जो है कि स्कोप भी है, वही तो पोटेंशियल भी होता है। दोस्तों उस संगठन का नाम बताइए जिसने कैपिटल मार्केट में छोटे अर्बन लोकल बॉडीज की रिच को बढ़ाने के लिए एक पूल्ड फाइनेंसिंग, सामूहिक फाइनेंसिंग के सुझाव के साथ नगर पालिका वित्त पर पहली रिपोर्ट जारी की है। नगर पालिका वित्त का मतलब है म्युनिसिपल म्युनिसिपल फाइनेंस। तो दोस्तों इस पर रिपोर्ट जारी की है आरबीआई ने। और आपको भी पता है कि वडोदरा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का बॉन्ड जारी किया था, किस कम, किसने किया था दोस्तों, किसने किया था दोस्तों, आपको बताना है कि किसने किया था, फटाफट बताइए। टॉप थ्री एसबीआई, यूबीआई, बॉब है, वेरी गुड। अब कि, कि, वो बता दो राजभाषा कीर्ति पुरस्कार में टॉप थ्री कौन से थे? पहले पे तो बैंक ऑफ बड़ौदा पे था, दूसरे पे आ, पंजाब नेशनल बैंक था राजभाषा कीर्ति पुरस्कार में, और थर्ड पे शायद बैंक ऑफ इंडिया था। अच्छा, बैंक ऑफ महाराष्ट्र की एक मैगजीन को भी अवार्ड मिला, जैसे सीएसआईआर की विज्ञान प्रगति को अवार्ड मिला था, वैसे बैंक ऑफ महाराष्ट्र की भी मैगजीन महा करके है, उसको भी अवार्ड मिला था। मैंने उसकी पीडीएफ जो है भेजी भी हुई थी आप लोग को टेलीग्राम पे, ठीक है दोस्तों। हाल ही में रीजनल रूरल बैंक ने लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एलआईसी के साथ टाई अप किया है। किस आरआरबी ने किया है, कौन सी आरआरबी ने एलआईसी के साथ बैंक का इंश्योरेंस टाई अप किया है? दोस्तों यहाँ बैंक का इंश्योरेंस की स्पेलिंग आप देख रहे होंगे, सी है के की जगह। दोस्तों ऐसे टाई अप्स किसे कहते हैं जब एक इंश्योरेंस कंपनी बैंक के साथ टाई अप करती है कि तुम मेरा प्रोडक्ट बेचोगे अपने प्रीमाइसेस में, अपने ब्रांचेज में। तो दोस्तों अब एलआईसी के पॉलिसीज बेची जाएंगी, एलआईसी के प्रोडक्ट्स बेचे जाएंगे कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक में। तो इससे कमीशन किसको मिलेगा? कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक का प्रॉफिट होगा, है ना, दोनों का प्रॉफिट होगा, क्योंकि कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक के पास कस्टमर है और एलआईसी के पास पॉलिसी है। दोनों मिल जाएंगे तो ये बढ़िया टाई अप हो जाएगा और दोनों प्रॉफिट में रहेंगे। 636 लोकेशन पे दोस्तों एलआईसी के प्रोडक्ट बेचे जाएंगे इस बैंक के थ्रू, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों। प्रसार और संवर्धन के लिए जापान के प्रतिष्ठित डेमिंग विशिष्ट सेवा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? दोस्तों अभी प्रसार भारती के हेड कौन बने? प्रसार यहां शब्द आया है दोस्तों। वो recently conferred Japan prestigious Deming distinguished service award for dissemination and promotion overseas 2022। तो दोस्तों यहाँ पे एल गणेश जी को जो है जापान के प्रतिष्ठित डेमिंग विशिष्ट सेवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, ठीक है। एल गणेश जी को दोस्तों शामिल किया गया, लक्ष्मी नारायण गणेश जी को यह सम्मान मिला है, जो राणे ग्रुप के चेयरमैन है। राणे ग्रुप के चेयरमैन, इन्हें जापान का prestigious Deming distinguished service award से सम्मानित किया गया है। ये थर्ड इंडियन है और पांचवें व्यक्ति हैं दुनिया के जिन्हें ये, ये ऑनर दिया गया है। दोस्तों हाल ही में कितने पुलिस अधिकारियों को केंद्रीय गृह मंत्री का विशेष अभियान पदक प्राप्त हुआ है? विशेष अभियान पदक दोस्तों यानी कि होम मिनिस्ट्री का स्पेशल ऑपरेशन मेडल दिया गया है, स्पेशल ऑपरेशन जो है मेडल दिया गया। तो दोस्तों ये जो है कितने लोगों को दिया गया है? 63 लोगों को दोस्तों अमित शाह जी के द्वारा ये अवार्ड दिया गया। बात समझ में आ रही है? क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों यहाँ पे अलग अलग राज्यों के बहुत सारे लोगों को दिया गया, टोटल 63 लोगों को दिया गया। सरदार पटेल जी की जयंती पर नेशनल यूनिटी डे मनाते हैं 31 अक्टूबर को। इस दौरान दोस्तों ये जो है पुरस्कार बांटे गए थे। दोस्तों which global group announce the global shield insurance initiative? किस ग्लोबल ग्रुप ने ग्लोबल शील्ड बीमा पहल शुरू की है? ग्लोबल शील्ड इंश्योरेंस इनिशिएटिव। देखिए इंश्योरेंस है तो ये आपके लिए फाइनेंशियल सेक्टर की बात हो गई। तो दोस्तों ये जो है जी सेवन और वी ट्वेंटी ने लॉन्च किया है और दोस्तों इसे उसी शर्म अल शेख में लॉन्च किया गया है जहां सी ओ पी ट्वेंटी सेवन हो रहा है। सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स हुआ था ग्लासगो में, सी ओ पी ट्वेंटी एट होगा संयुक्त अरब अमीरात में, यूनाइटेड अरब अमीरात में। ये कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज कहते हैं दोस्तों जब कोई जलवायु सम्मेलन की बात होती है। ठीक है, क्लियर है? तो दोस्तों इसमें बहुत सारे देश जो है पैसा दे रहे हैं। जर्मनी सबसे ज्यादा पैसा यहाँ दे रहा है, कनाडा, आयरलैंड, डेनमार्क जो है वो सब 40 मिलियन दे रहे हैं। ठीक है, इस पहल का समर्थन अमेरिकी राष्ट्रपति ने भी किया है। दोस्तों अभी नवंबर में निम्नलिखित में से कौन सी पर्सनालिटीज इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन, भारतीय ओलंपिक संघ के एथलीट आयोग के सदस्य के रूप में चुने गए? दोस्तों अभी भारतीय ओलंपिक संघ के हेड नरेंद्र बत्रा जी थे, जिनके बाद आदिल सुमरेवाला को इंटरिम प्रेसिडेंट बनाया गया था, जो एथलेटिक फेडरेशन के हेड थे, जिन्होंने 7 अगस्त को नीरज चोपड़ा के जेवलिन फेंकने वाले दिन को, गोल्ड जीतने वाले दिन को जेवलिन थ्रो डे मनाने का फैसला किया था। दोस्तों यहाँ पे अभी हेड चुनी गई है इस कमेटी की, दोस्तों जो है हेड चुनी गई है एमसी मैरी कॉम। तो एमसी मैरी कॉम तो होंगे ही इस लिस्ट में। 10 लोग, 10 खिलाड़ी निर्विरोध चुनाव के थ्रू चुने गए हैं, जिसमें से दोस्तों अगर देखा जाए तो शरत अचंता कमल जो है टेबल टेनिस वाले, ये वाइस प्रेसिडेंट भी चुने गए हैं। ठीक है, और यहाँ पे देखिए 10 मेंबर यहाँ पे आपको दिख भी रहे हैं। ठीक है, इसमें आपको पीवी सिंधु भी दिख रही हैं। ठीक है, ये गगन नारंग है, शायद बहुत मोटे हो गए हैं। ये शरत अचंता कमल हैं, है ना। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो शिवा केशवन भी हैं। शिवा केशवन के केश बहुत बड़े हैं, यही हैं क्या शिवा केशवन? खैर दोस्तों इसमें बड़े बड़े खिलाड़ी इसमें चुने गए हैं, ठीक है। पीवी सिंधु है, पीवी सिंधु जिन्होंने ओलंपिक में दो लगातार ओलंपिक में मेडल जीता, कॉमनवेल्थ में तीन लगातार कॉमनवेल्थ में मेडल जीतने वाली अकेली महिला है। एमसी मैरी कॉम सुपर मॉम को इसमें हेड चुना गया है। प्रेसिडेंट एमसी मैरी कॉम चुनी गई हैं और दोस्तों वाइस प्रेसिडेंट शरत अचंता कमल चुने गए। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? बात समझ में आ रही है? निधि आज तो आपका हैप्पी बर्थडे हो गया। दिव्या कह रही कैसे हैप्पी बर्थडे हो गया? तो देखिए यहाँ लवलीना बर्गेहेन की फोटो भी दिख रही है भाई। तो दस लोग इलेक्ट हुए हैं, पांच पुरुष और पांच महिलाएं इसमें इलेक्ट हुई हैं। बात समझ में आ रही है? क्लियर है दोस्तों? हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के नए जूजू राजा के रूप में किसे ताज पहनाया गया? साउथ अफ्रीका के नए जुलू किंग कौन बने? साउथ अफ्रीका के नए जुलू किंग कौन बने हैं दोस्तों? मिसुजुलु सिंकोबिले काजेवेलिथिनी। हमें लग रहा है इन्हीं लोगों ने दोस्तों माहिष्मती पे आक्रमण किया था और जो है भल्लाल देव और जो है अमरेंद्र बाहुबली ने फिर जो है उन लोगों से युद्ध लड़ा था, क्योंकि ये नाम कुछ कुछ उन्हीं से मिलता जुलता है। मिसुजुलू सिंकोबिले काजेविलिथिनी, बात समझ, जुलू के किंग हैं दोस्तों, इन्होंने ही माहिष्मती पे आक्रमण किया था दोस्तों, याद रहेगा। ये एग्जाम में हो सकता है यूपीएससी वाले में पूछ भी ले। दोस्तों हाल ही में किस देश ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता ग्रहण की है? यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की प्रेसिडेंसी दोस्तों घाना को मिली है। किसको मिली है? घाना को मिली है। अगस्त 2021 में दोस्तों भारत ने भी इसकी अध्यक्षता की थी, ठीक है। इसमें पंद्रह मेंबर होते हैं, पांच स्थायी होते हैं और दस अस्थायी होते हैं जो दो साल के लिए चुने जाते हैं। भारत भी इसी साल दिसंबर तक रहेगा उसका मेंबर, है ना। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? ये कह रहे हैं सर फोटो वाला पर्सन जो है आपके जैसा दिख रहा है, मैं ऐसा दिखता हूँ? कह रहा फोटो वाला पर्सन आपके जैसा दिख रहा है, मतलब क्या मैंने ही माहिष्मती पे आक्रमण किया था? अरे इसको दाढ़ी है, देखो हमको दाढ़ी नहीं है, हैं बताओ। इसके बाल इतने बड़े, मेरे बाल कितने छोटे हैं, हैं? ये जो नेशनल टाइगर का कपड़ा पहना है, हम जो है sarkari pariksha का कपड़ा पहने हैं। कैसी बात कर रहे हो तुम लोग, हैं?
हाँ ये अलग बात है कि ये भी स्टाइलस लिया है, हम भी स्टाइलस लिए हैं, ये बात है, यहाँ कॉमन है। तो दोस्तों जो है घाना ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता ग्रहण की है। दोस्तों पेरिस में ओलंपिक होने वाला है और ओलंपिक जब खत्म होता है वहीं पे पैरा ओलंपिक शुरू हो जाता है, ये नियम है। 2024 में पेरिस में होगा, 2028 में लॉस एंजलिस में होगा, 2032 में ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा, ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों जो है यहां पर जो है द फ्रीजेस, फ्रीजेस जो है, हमें तो ये एंग्री बर्ड की तरह दिख रहा है, लेकिन एंग्री बर्ड इतनी खुश कैसे हो सकती है? तो द फ्रेजिस जो है ये जो है दोस्तों मस्कट है, ये है मस्कट दोस्तों, ये है शुभंकर पेरिस ओलंपिक का फ्रीजेस। तो मतलब पेरिस से ही मिलता जुलता नाम है तो हम लोग को याद रहेगा, पेरिस फ्रीजेस, पेरिस फ्रीजेस, क्या बात है, ठीक है। देखो इसको हम लोग, हम लोग आम आदमी पढ़ेंगे द फ्रीज, हम लोग आम आदमी क्या पढ़ेंगे? द फ्रीज पढ़ेंगे, ठीक है। प्रोनाउंस ऐसे होगा फ्रीजेस, फ्रीजेस, फ्रीजेस हम लोग उच्चारण करेंगे फ्रीजेस, ओके। अब भाई वो फ्रेंच भाषा में होगा यार, हम लोग को क्या करना है, हम लोग को याद करना है, ठीक है। हम लोग यही याद कर लेंगे, एंग्री बर्ड को फ्रीज में डाला हंसने लगी, एंग्री बर्ड को फ्रीज में डाला तो खुश हो गई, ठीक है, उस जो कूल हो गई, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। और कुछ यहाँ पे हम लोग को, हाँ यहाँ पे दिया है Olympic Phryge and para Olympic Phryge complement each other, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे को कम्प्लीमेंट कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे ये एक है और एक ये है, एक पैरा ओलंपिक का है, एक ओलंपिक का है। हमें लगता है ओलंपिक वाले के इधर जो है ऐसे बना हुआ है, पैरा ओलंपिक वाले के इधर ऐसे बना हुआ है, है कि नहीं, है कि नहीं? Complement each other, make each other better with motto alone we go faster. देखिए मोटो क्या है, alone we go faster but together we go further. दोस्तों ऐसे ही दोस्तों टोक्यो ओलंपिक का भी मोटो था स्ट्रॉन्गर हायर, ऐसे करके था, स्ट्रॉन्गर हायर फास्टर। लेकिन इसमें बाद में एक वर्ड जोड़ा गया था टुगेदर, बाद में एक वर्ड जोड़ा गया था टुगेदर।
कि ये सब स्ट्रॉन्गर आप बनोगे, हायर बनोगे, आ, जो है दोस्तों फास्टर बनोगे, लेकिन अगर टुगेदर नहीं बनोगे तो बहुत काम की चीज नहीं है। और दोस्तों ये कोरोना में हम लोग ने देखा था कि हम लोग को कोरोना पे जीतना था तो हम लोग को टुगेदर आना पड़ा था दोस्तों। इसीलिए लिखा है कि अलोन we go faster, हम लोग अकेले फास्टर जा सकते हैं, लेकिन अगर बहुत दूर जाना है तो हमें टुगेदर चलना होगा, बहुत दूर जाना है तो हमें टुगेदर चलना होगा। दोस्तों ये नॉन जेंडर स्पेसिफिक मस्कट है, यानी इसको तुम पुरुष या महिला के रूप में नहीं बता सकते कि ये जो है ये महिला है या पुरुष है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो दोस्तों इसे जो है फ्रेंच एसएमई जिप्सी टॉय ने जो है दोस्तों डिजाइन किया है। दोस्तों जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन अभी हुआ है इंडोनेशिया में, और दोस्तों इंडोनेशिया के बाली में जो है सभी राष्ट्राध्यक्ष जुटे हैं। इंडोनेशिया जो कि दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वाला देश है, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह है, आर्कीपेलागो है, वहां पे भी दोस्तों बहुत सारे जो है कोalition हुए होंगे, पार्टनरशिप हुए होंगे। तो जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप में दोस्तों इंडोनेशिया भी जुड़ गया है। जस्ट एनर्जी ट्रांजिशन पार्टनरशिप में दोस्तों इंडोनेशिया भी जुड़ गया है। इस बार इंडोनेशिया में हो रहा है और अभी एक दिसंबर को ये प्रेसिडेंसी भारत को मिल जाएगी, यानी 2023 में फिर भारत करेगा अलग अलग जगहों पे जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी के कोऑर्डिनेटर हैं दोस्तों आ, हर्षवर्धन श्रृंगला और जी ट्वेंटी के सी शेरपा हैं अमिताभ कांत। सी ट्वेंटी के हेड है माता अमृता आनंदमयी। दोस्तों इटली के बाद जो है इंडोनेशिया में हुआ, इंडोनेशिया के बाद अगले साल भारत में होगा, भारत के बाद दोस्तों ब्राजील में होगा और ब्राजील के बाद साउथ अफ्रीका में होगा, ऐसे ही है ना जी ट्वेंटी। दोस्तों भेड़ पालन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में विकसित इंटीग्रेटेड भेड़ विकास योजना के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए। Name the state and union territory recently developed integrated sheep development scheme, integrated sheep development scheme to promote the sheep farming sector, to promote the sheep farming sector. तो दोस्तों ये जम्मू कश्मीर में जो है भेड़ पालन शिप फार्मिंग हो रही है, ठीक है, जम्मू कश्मीर में दोस्तों ये शिप फार्मिंग हो हो रही है। बात समझ में आ रही है दोस्तों। हम लोगों ने जम्मू कश्मीर के शिप फार्मिंग के बारे में एक चीज और पढ़ी थी कि दोस्तों न्यूजीलैंड के साथ इनका टाई अप हुआ था, पिछले साल हम लोग ने पढ़ा था शिप फार्मिंग के लिए जम्मू कश्मीर ने न्यूजीलैंड के साथ टाई अप किया था। बात समझ में आ रही है।
तो दोस्तों यानी शिप फार्मिंग को लेकर के जम्मू कश्मीर, क्योंकि भाई उनके एक रोजगार का ये भी बहुत बड़ा साधन है, जिससे ऊन ऊन बनाते हैं और स्वेटर बनाते हैं, शॉल बनाते हैं, कालीन बनाते हैं, बहुत सारी चीज़ें ठंडे प्रदेशों में तो उनकी खपत भी ज़्यादा होती है। ठीक है दोस्तों, स्वदेशी लोगों को भूमि अधिकार प्रदान करने के लिए हाल ही में किस राज्य ने मिशन वसुंधरा के दूसरे चरण का शुभारंभ किया? वसुंधरा मतलब पृथ्वी, मां धरती। वसुधैव कुटुंबकम जी ट्वेंटी का मोटो भी है जो भारत में होने वाला है। वन अर्थ वन फ्यूचर ऐसे करके है ना, वन अर्थ वन फ्यूचर और एक और वन है, तीन वन है उसमें वसुधैव कुटुंबकम के इंग्लिश वाले वर्जन में। अर्थ होगा क्या था यार, मुझे याद ही नहीं आ रहा, देख रहे हो मेरी याददाश्त कितनी कमजोर होती जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पे आसाम में जो है यहाँ पे मिशन वसुंधरा शुरू किया गया है भूमि अधिकार देने के लिए। दोस्तों असम में ही बांग्लादेशी लोगों को वापस जाने के लिए नागरिकता कानून आया था दोस्तों, तो सीएए यहीं पर आसाम का ही मूल मुद्दा है, बाद में पूरे देश भर में लॉन्च हो रहा है। यहाँ पे इसीलिए स्वदेशी लोग बोला जा रहा है, भूमि अधिकार स्वदेशी लोगों को दिया जाएगा, बांग्लादेशी लोगों को नहीं दिया जाएगा। बात one earth one family one future, very good, बहुत बढ़िया। अर्थ रहेगा तो फैमिली रहेगी, फैमिली रहेगी तो फ्यूचर रहेगा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। नीदरलैंड ही रहा होगा शिप फार्मिंग के लिए, हो सकता है न्यूजीलैंड से या नीदरलैंड से। ये रुक क्यों रहा है आज दोस्तों? यहाँ पे मिशन वसुंधरा किसने शुरू किया है? आसाम की गवर्नमेंट ने मिशन वसुंधरा शुरू किया है, ठीक है, क्लियर है। आसाम, असम की न्यूज ज्यादा है दोस्तों, तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो मुख्यमंत्री युवा पेशेवर कार्यक्रम जो है इसके तहत जो है जो है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे दोस्तों प्रोफेशनल्स को जो है ट्रेंड किया जाएगा आईआईएम बेंगलोर के द्वारा। ये भी असम के साथ ही आईआईएम बेंगलोर कर्नाटक का जो है टाई अप हुआ है असम के साथ। असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा और दोस्तों ऋषिकेश जी जो आईआईएम बेंगलोर के डायरेक्टर हैं, इन दोनों लोग के बीच में एमओयू भी साइन हुए। आज एमओयू थोड़े ज्यादा है दोस्तों। अब आप कह रहे हो सर आप इतनी जल्दी कैसे बता दी, क्योंकि मैं इसको पढ़ा दिया तब तक तुम्हारा बफर हो रहा था, तब तक मैंने इन दोनों न्यूज को पढ़ा दिया था, लेकिन मैंने देखा बफर अब खत्म हुआ तो मैंने इन दोनों न्यूज को दोबारा पढ़ाया।
ठीक है दोस्तों, किस राज्य सरकार ने हाल ही में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, देखिए मैं यहां तक आ गया था, national highway logistic management limited के साथ टाई अप किया है। तो नेशनल हाईवे लॉजिस्टिक मैनेजमेंट के साथ टाई अप अरुणाचल प्रदेश का हुआ है। अरुणाचल प्रदेश ने स्टील वेस्ट से भी रोड बनाया। अरुणाचल प्रदेश में 22 किलोमीटर की रोड जो है दोस्तों वो सीडीएस शहीद विपिन सिंह रावत जी के नाम पर भी रखा गया है। कीबिथू मिलिट्री कैंप का भी नाम उनके ऊपर रखा गया है दोस्तों, है ना, सीडीएस विपिन सिंह रावत जी। अभी सीडीएस कौन है? अभी भारत के सीडीएस दोस्तों कौन है? दोस्तों यहाँ पे जो है बात हो रही है पहाड़ी इलाकों में रोपवे के निर्माण के लिए केंद्रीय बजट में नेशनल रोपवे कार्यक्रम भी घोषित हुआ था पर्वतमाला परियोजना के तहत। तो दोस्तों जितने पहाड़ी इलाके हैं वहां रोपवे सुविधा शुरू होगी। वैसे रोपवे मैदानी इलाके में वाराणसी पहला शहर है भारत का पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए जहां रोपवे का यूज होने वाला है। टूरिज्म के लिए होता होगा, लेकिन पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए कि मुझको दुकान जाना है हम रोपवे से जाएंगे, ये वाराणसी में होने वाला है। दोस्तों उस संगठन का नाम बताइए जिसने हाल ही में भारत सरकार की हरित गतिशीलता की पहल का समर्थन करने के लिए टाटा नेक्सॉन इलेक्ट्रिक के एक बेड़े को शामिल किया। टाटा नेक्सॉन आजकल इलेक्ट्रिक गाड़ी जो है कि बहुत चली है दोस्तों। वैसे तो टाटा इस इलेक्ट्रिक में बहुत बाद में आया है, आ, अगर देखा जाए दोस्तों तो टाटा सीएनजी में भी बहुत बाद में आया। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों जो है मारुति जो है सबसे पहले आ गया था मुझे लगता है सीएनजी वाले में। तो दोस्तों टाटा नेक्सॉन इलेक्ट्रिक के एक बेड़े को शामिल किया है यहाँ पे दोस्तों इंडियन एयरफोर्स ने। इंडियन एयरफोर्स ने, ताकि ग्रीन मोबिलिटी दोस्तों हो, पर्यावरण को ये लोग प्रदूषित ना करें, पर्यावरण को लाभ ही पहुंचाएं। एयर चीफ मार्शल जो हैं दोस्तों हमारे देश के वायुसेना चीफ विवेक राम चौधरी ने दोस्तों इस 12 इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के पहले बैच को हरी झंडी दिखा करके रवाना किया है। इंडियन एयरफोर्स के मुख्यालय में दोस्तों जो है ये जो है ध्वजारोहण समारोह भी आयोजित किया गया है। ठीक है दोस्तों, किस राज्य में नाबार्ड ने नवंबर में ग्रामीण कारीगरों को प्रोत्साहित करने के लिए स्टॉल इन मॉल का आयोजन किया है? दोस्तों नाबार्ड जो एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए एआईएफआई है, भारत में 5 एआईएफआई है अलग अलग सेक्टर के लिए। ये एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए है। 12 जुलाई 1982 को आई थी शिवरमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर। छठी सिक्स्थ फाइव ईयर प्लान में क्रेफी कार्ड कमेटी का नाम था credit review arrangement for institutional credit for agriculture and rural development. NABARD जिसके हेड दोस्तों हैं जी आर चिंताला, जल्दी मोहम्मद मुस्तफ़ा हो जाएंगे। दोस्तों शिवरमन कमेटी के रिकमेंडेशन पर आई थी रीजनल रूरल बैंक, कोऑपरेटिव बैंकों को रीफाइनेंसिंग करने का काम करता है, ऑन साइट इंस्पेक्शन का काम करता है। सेल्फ हेल्प ग्रुप और किसान क्रेडिट कार्ड जैसी चीजें यही लेके भारत में आया। 1998 में केसीसी को लॉन्च किया था नाबार्ड ने, और अलग-अलग राज्यों को स्टेट गवर्नमेंट को रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए लोन देता है। इसके लिए 1995 में नाबार्ड को एक फंड मिला था, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड। जब कोई बैंक जो है पीएसएल टारगेट नहीं अचीव करता है तो इसी फंड में से उसे जो है भुगतान करना होता है पेनाल्टी स्वरूप, और इसी फंड से फिर स्टेट गवर्नमेंट को लोन देता है नाबार्ड कि तुम नहरें बनाओ, कैनाल्स बनाओ और जो है रोड्स बनाओ। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो दोस्तों स्टॉल इन मॉल ये लॉन्च किया गया है लोकल कारीगरों को प्रोत्साहित करने के लिए कि उनके प्रोडक्ट्स मॉल में बेचे जाएं। तो स्टॉल इन मॉल दोस्तों ये आंध्र प्रदेश में लॉन्च किया गया है। वही आंध्र प्रदेश जो कि फॉरेस्ट ग्रोथ रेट में नंबर वन पे है, जो फिशरीज प्रोडक्शन में नंबर वन पे है, जो कि दोस्तों फ्रूट प्रोडक्शन में भी नंबर वन पे है, वेजिटेबल प्रोडक्शन में नहीं है क्योंकि वो तो यूपी नंबर वन पे है वेजिटेबल प्रोडक्शन में। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से आज हम लोग ने Current Affairs को पूरा किया है। दोस्तों मेरी क्लास शाम को साढ़े छह बजे भी होती है वन ईयर करंट अफेयर की, और छह बजे होती है दोस्तों डेली करंट अफेयर की। तो दोस्तों लाइक करिए सेशन को, बिना लाइक किए मत जाइएगा, और सब्सक्राइब कर लीजिए जो लोग पहली बार जुड़ रहे हैं, ताकि हमारी क्लास जो सुबह छह बजे होती है और शाम को साढ़े छह बजे उसके नोटिफिकेशन आते रहे। एसएससी की पूरी टीम यहाँ पे लॉन्च है, आप यहाँ पे दोस्तों पूरी टीम एक से एक बेहतरीन टीम पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसे शेयर करिए जहां तक कर सकते हैं, और दोस्तों जितना भी इस चैनल को प्रमोट कर सकते हैं करिए। टेलीग्राम sarkari pariksha नाम से दोस्तों उसे ज्वाइन करिए, ठीक है। sarkari pariksha डॉट कॉम वेबसाइट को जो है विजिट करिए दोस्तों। तो बस हम लोग इस स्टार्टअप को जो है बहुत आगे ले जाने के लिए लगे हुए हैं दोस्तों, उसमें आप लोग के सहयोग की हम लोग को ज़रूरत है। और आप देखेंगे कि यहाँ से हम लोग जैसे बैंक में हम लोग दोस्तों जो बहुत बढ़िया रिजल्ट देते थे, अब हम लोग इस बार एसएससी और आपको यूपी गवर्नमेंट में भी खतरनाक रिजल्ट देंगे और आप लोग को जो है सरकारी एम्प्लॉय बना के ही दम लेंगे। थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, love you all.